हमास को रफा से उखाड फेकने के लिए इस्राइली फौज ने रफा पर चड़ाई कर दी है इस्राइल के युद्धक टैंक रफा के भीतर घुश चुके है आईडिय अफ लगतार रफा में हमास के ठिकानों पर बंबारी करती हुई आगे बढ़ रही है लेकिन रफा में इस्राइली सेना का रास्ता इतना असान नहीं है कि जितना उसे नज़र आता है क्योंकि रफा में हमास की अलग-अलग सैनने शाखाओं ने आईडिय फ पर हमले शुरू कर दी हैं और इसी कड़ी में अलकुज ब्रिगेड ने IDF पर एक बड़ा अटेक किया है ये हमला अलशोका के पास हुआ है जो पूरवी रफा में है अलकुज ने यहाँ पर IDF के ओपर 107 mm रॉकेट्स और कई 120 mm वाले मोटार गोले दागे हैं और इसी इलाके में अलस्का मार्टर ब्रिगेड के लड़ाकों ने इसराइली सैनिको के ओपर हैवी कैलिबर गोले भीद आगे है वहीं अलकासिम ब्रिगेड ने तो इसराइली सैनिको के जमावडे पर 114 mm रजूम रॉकेट फायर किये है ये हमला भी पूरवी रफा में हुआ है इसके अलावाल कासिम ब्रिगेड ने कई रॉकेट लॉंचर से इसराइली सैनिको पर करेम अबू सलेम मिलिटरी साइट में हमला किया है हालकि एक तरफ जहां IDF गाजा में चड़ाई कर रही है वहीं दूसरी तरफ हमास इसराइल के ऊपर स्थाई युद्विराम का दबाव डाल रहा है और अब हमास ने नितनियाहू से दो टूक कह दिया है कि अगर IDF गाजा में हमले जारी रखती है तो किसी भी तरह का कोई युद्विराम नहीं होगा इसको लेकर हमास के अधिकारी उसामा हमदान ने एक प्रेस कॉन्फरेंस भी की जिसमें उन्होंने कहा कि अगर IDF रफा में हमले जारी रखती है तो हमास के लिए इसका जवाब देना जरूरी हो जाएगा तर्द मिन्हों न Jim ज papa में झारी देना लुद में लिननाoint ओाना दिकारी जारा उसकारी हो जाएगा। देना जारी मिन्होंने किसे इसावा हो जार्दा इस्ता कासुआर देना लारी तो हमास कम इस बाय देनान सक्षबधा का सहीनग एक सक्षब इसक्ता कर वριाग चारी में आईडी एफ पर हमले जारी रखते हुए अलकासिम के अलावा डी एफ अलपी ने भी इसराइली सेना पर राफा बॉर्डर क्रोसिंग के पास कई रॉकेट्स फायर कर दिये और इसी दौरान अलकासिम ब्रिगेड ने अलशोका में आईडी एफ के मेरकावा टैंक पर टेंडे रॉकेट प्रोपेल ग्रेनेट दागा है बड़ी बात यह है कि इस हमले में इसराइल का मेरकावा टैंक पूरी तरहा से नश्ठ हो गया और इस टैंक का चालक दल जब हमले से बचने के लिए बिल्डिंग की तरफ भागने लगा तो अलकासिम ने उन पर भी हमला बोल दिया आपको बता दे कि गाजा के भीतर इसराइली सेना चोतरफा हमलों से जूज रही है और नेटजरीम एकसिस में तो इसराइली सेना पर अबू अली मुस्तफा ब्रिगेड ने दना दन गोलों की बरसात कर दी इस सब के बीच हमास ना सिर्फ गाजा के भीतर आईडियफ को निशाना बना रहा है बलकि वो गाजा के बाहर भी इसराइली सेना पर हमले कर रहा है और इसी कड़ी में किबूर्ज नेर यिजजाग सेटलमेंट पर अलकुज ब्रिगेड ने रॉकेट के कई जथे बरसाए ह इसके अलावा अलकासिम ने पूरवी रफा में रेम मिलेटरी बेस पर भी एक सीधा हमला किया है और इस हमले की वज़ा से इन हश लोशा किसू फिम और रीम में हवाई हमलों के साइरन बजने लगे थे अलकासि क्या हमलों झाल झाल